नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत IPL से पहले दिल्ली कैपिटल्स को बड़ा जटका लगता हुआ देख रहा है दरसल रिपोर्ट्स के मुताबिक डेविड वार्नर आईपिल के शुर्वाती 4-5 मैचों में शायद नहीं खेलने के वज़ा क्रिकेट ऑस्टेलिया की गाइडलाइन और साथ में शेनवान का निधन भी है डेविड वार्नर ने कहा है कि वो शेनवान की स्रध्धांजली सभा में जरूर शामिल होगे बता दें कि शेनवान को 30 मार्च को स्रध्धांजली मेलबंग क्रिकेट ग्राउंड पर दी जाएगी वार्नर का पिछले हप्ते थाईलाइन में दिल का दौरा पढ़ने के वज़ा से निधन हो गया था वार्नर ने कहा है कि आईप्यल हो या ना हो लेकिन मैं शेनवान की स्रध्धांजली सभा में 100 फीज़ दी जाऊँगा जब मैं बस्चा था तुम मेरी दीवार पर उनके पोस्टर लगा हुआ करते थे मैं हमेशा से शेनवान की तरह बनना चाहता था इसी लिए मैं उनकी स्रध्धांजली सभा में जरूर चाऊँगा बता दें कि डेविड वार्नर वैसे भी 5 अपरेल तक IPL 2022 का हिस्ता नहीं बन सकते हैं जिसकी वजह क्रिकेट ऑस्टेलिया के दिसानिर देश हैं क्रिकेट ऑस्टेलिया ने अपने सभी खिलाडियों को 5 अपरेल के बाद ही IPL में इंट्री की इजाज़त दिन है इसका मतलब वार्नर 30 मार्ज को पहले मेलबन में सेनवान की स्रध्धानली सभा में शामिल होंगे टिव आने के बाद ही दिल्ली कैपिल्स के बायो सिक्योर बबल में शामिल होने की इजाज़त मिलेगे इसका मतलब यह है कि वार्नर दिल्ली कैपिल्स के कम से कम शुरुवाती 4 मेंस तो नहीं खेल पाएंगे आईपिल 2022 में दिल्ली के अभियान का आगाज मुंबई इंडियन्स के खिलाफ 27 मार्च से होगा इसके बाद 2 अपरेल को गुजराट टाइटन्स और 7 अपरेल को लखनो सुपर जायंट से उनकी तक करोगी 10 अपरेल को दिल्ली की टीम के केर और 16 अपरेल को RCB से भिड़न्त होगी आपको बता दें कि वार्णर को दिल्ली ने 6 करोड 25 लाथ रुपए देकर अपने टीम में शामिल किया था वार्णर RCB के खिलाफ IPL 2022 में पहली बार खेलते हुए शायद नजर आएंगे वैसे आपको बता दें कि वार्णर के ना आने की वज़ा से दिल्ली कैपिल्स के कप्तान रिशप पंत की मुश्किलें बरती भी नजर आ रहे हैं और वो टेंसन में हैं कि अब उन्हें विकल्प के तोर पर कोई एक और ओपनर देखना पड़ेगा वैसे आपको बता दें कि इस वक्त आस्टेलिया के टीम पाकिस्तान के दौरे पर 24 साल बाद पहुंची है और वहाँ पर 10 सीरीज खेली जा रही है और इसके बाद वन डे और T20 सीरीज भी होनी है और डेविड वार्नर आस्टेलिया टीम का हिस्सा है इसी लिए वो जल्दी IPL में नहीं आ सकते हैं पाकिस्तान के खिलाफ अपरेल में आकरी मकाबला होगा शुरुवाती हफते में उसके बाद ही आस्टेलिया के खिलाडियों को IPL में आने की इजाज़त दी जाएगी इसी बीच 30 मार्ज को डेविड वार्नर पहले शेनवान के स्रधान जी सभा में जाएंगे उसके बाद ही वो IPL खेलने के लिए उडान भरेंगे